Welcome back to our YouTube channel. तो फाइनली JKSSB के जो एडवर्टाइजमेंट चार आप 2022 के जो Online form है वो अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपना JKSSB advertisement notification number चार आप 2022 के जो Online form है वो फिल कैसे करोगे। तो आपको मैं इस वीडियो में step by step full process दिखाऊंगा कि आप अपना फॉर्म फिल कैसे करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि आप लोग वीडियो तो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो और मैं भी डिमोटिवेट हो जाता हूं वीडियो बनाने के लिए। तो आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बात की जाए, ये जो नोटिफिकेशन है ये एडवर्टाइजमेंट नंबर चार है, district divisional UT cadre posts हैं, जिसमें बात की जाए डिपार्टमेंट की agriculture production and farmer welfare, animal sheep husbandry and fishery departments और civil aviation department, department of law justice and parliamentary affairs, forest ecology and environment. तो बात की जाए इसमें जो आपका date of commencement of submission of online application वो चौदह आठ दो हज़ार बाईस से लेके चौदह नौ दो हज़ार बाईस तक ओपन रहेगा। और बात की जाए टोटल नंबर ऑफ पोस्ट्स की सात सौ बहत्तर रहने वाली हैं। उसके बाद बात की जाए यहाँ पे एज लिमिट की, आपकी जो एज है वो ओपन मेरिट के लिए फोर्टी इयर्स रहने वाली है। एक एक उन्नीस सौ बयासी से लेके एक एक दो हज़ार चार तक अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात की जाए क्वालिफिकेशन की, इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो अलग-अलग है, जैसे कि इंस्पेक्टर पोस्ट इसके लिए ग्रेजुएशन है, जूनियर असिस्टेंट उसके लिए ग्रेजुएशन है। तो बात की जाए इसमें कुछ जो एनिमल शीप हस्बेंड्री की पोस्ट्स है उसमें कुछ टेंथ क्वालिफिकेशन है, और जो फर्स्ट है उसमें क्वालिफिकेशन टेन प्लस टू है। तो वीडियो थोड़ा लेंथी हो जाएगी क्योंकि मैं इतने डिटेल्स में आपको बता नहीं सकता हूँ। तो अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दें। चलिए अब दिखाते हैं आपको कि आप अपना फॉर्म जो है वो अप्लाई कैसे करोगे। आपको आना होगा अपने मोबाइल, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा JKSSB। JKSSB search करने के बाद आपके सामने W W dot J K S S B dot nic dot in का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आ जाएगा, आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्टली साइट पे आ जाओगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे apply for various posts under advertisement notification number तीन आप दो हज़ार बाईस, इस पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करना होगा। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे Candidate Registration पे क्लिक करना होगा। Candidate Registration पे क्लिक करने के बाद आपके सामने लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद अगर आप New candidate हैं तो आपको यहाँ पे don't have account यानी साइन अप पे क्लिक करना होगा।
अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड डालना होगा और लॉगिन कर देना। अगर आपको अपनी ईमेल आईडी या पासवर्ड भूल गया है तो आपको यहाँ पे फॉरगेट your password पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी ईमेल आईडी डाल के अपना पासवर्ड जो है वो फॉरगेट कर सकते हो। अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे साइन अप यानी डोंट हैव अकाउंट, तो आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना होगा। साइन अप पे क्लिक करने के बाद अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं तो आपको जो अपना अकाउंट है वो क्रिएट नहीं हो पा रहा है तो आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या आपको कमेंट में पिन करके लिंक दे दूंगा। अगर आप न्यू कैंडिडेट हैं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है रजिस्ट्रेशन करने में, तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपना first name, middle name, last name और आपको यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करनी है अपनी ईमेल एड्रेस। उसके बाद आपको यहाँ पे रीटाइप ईमेल एड्रेस। उसके बाद आपको मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर केयरफुली फिल करना क्योंकि आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा तो आपको वो वेरीफाई कर देना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे click here to log in पे क्लिक करना है। क्लिक here to log in पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो डालना है। उसके बाद आपको यहाँ पे I am not robot पे क्लिक करना है। I am not robot पे क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट चार ऑफ दो हज़ार बाईस का जो ऑप्शन है वो अप्लाई का आ रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो आप किस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो। आप ड्राइवर के लिए यानी driver guard two, driver guard three, deputy inspector, electricians, forester, FPF guard, inspector, इन सब की जो नोटिफिकेशन में आपकी क्वालिफिकेशन दी हुई है वहां से आप चेक कर सकते हो। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो तो आपको वो पोस्ट यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फॉरेस्टर सेलेक्ट कर देना। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डिवीजन सेलेक्ट कर देना। अगर आप दोनों डिवीजन सेलेक्ट करते हो तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। जो भी आपको डिवीजन सेलेक्ट करना है वो आप कर सकते हो। डिवीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस देना है कि आप फर्स्ट प्रेफरेंस डिवीजन कश्मीर को देना चाहते हो या फर्स्ट प्रेफरेंस डिवीजन जम्मू को देना चाहते हो, यानी आपका जो प्रेफरेंस है वो एक दो के हिसाब से होगा।
प्रेफरेंस देने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका जो फर्स्ट नेम है वो शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फादर्स नेम एंटर करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मदर्स नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जेंडर ऑलरेडी सिलेक्ट होगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। आप open merit, schedule caste, ST या आरबीए जो भी आपकी कास्ट होगी, कैटेगरी होगी, वो आपको सिलेक्ट कर देनी है। कास्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको बता रहा है कि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, तो अगर हैं तो आपको यस करना, अगर नहीं तो नो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक करनी है, फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि आप मैरिड हो, अनमैरिड है। उसके बाद आप उसके बाद आपको यहाँ पे डोमिसाइल सर्टिफिकेट नंबर डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी, आपका जो सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी वो आपका तहसीलदार या नायब तहसीलदार जिसने भी आपकी डोमिसाइल सर्टिफिकेट इशू की है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिवीजन सेलेक्ट करना है। डिवीजन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक। उसके बाद आपको यहाँ पे हाउस नंबर, लोकल्टी और विलेज और डिवीजन अपना सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी तहसील सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल करना है ब्लॉक और यहाँ पे आपको फिल करना है पंचायत, आपका पंचायत कौन सा है। उसके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड फिल करना है। सारे डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना परमानेंट एड्रेस डालना है। अगर आपका रेजिडेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस जो है वो सेम है तो आपको यहाँ पे same as a permanent address पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखा रहा है are you specially abled person, तो आपको यस अगर होंगे तो आपको यस करना है, अगर नहीं है तो आप नो। उसके बाद अगर आप जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं तो आपको यस करना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है। उसके बाद आपको बता रहा है are you ex serviceman, अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपको यस कर देना, अगर नहीं तो आपको यहाँ पे नो पे टिक कर देना। नो पे टिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे बता रहा है कि आपके खिलाफ कोई एफआईआर लगी है, तो अगर नहीं लगी है तो आपको यहाँ पे सब में नो कर देना है। नो करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी टेंथ बोर्ड यानी टेंथ क्लास के जो डिटेल्स है वो फिल करनी है। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा अपना बोर्ड, आपने जम्मू कश्मीर बोर्ड स्कूल एजुकेशन से किया, सीबीएसई, आईसीएसई या अदर, जिस भी बोर्ड से आपने किया है। अगर अदर किया है तो आपको यहाँ पे अदर सेलेक्ट कर देना है। अगर आपने इन तीन बोर्ड से किसी भी एक बोर्ड से टेंथ किया है तो आपको वो बोर्ड सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे टेंथ परसेंटेज सेलेक्ट करनी है, उसके बाद टेंथ रिजल्ट डेट, उसके बाद टेंथ ओबटेन मार्क्स और यहाँ पे आपको फिल करने अपने मैक्सिमम मार्क्स। उसके बाद आपको ट्वेल्थ बोर्ड सेलेक्ट करना है, twelfth percentage, twelfth result date और ट्वेल्थ ओबटेन मार्क्स। तो आपको यहाँ पे अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं। मैंने पीछे से जो सिलेक्ट किया है वो फर्स्ट सेलेक्ट किया है, तो उसके लिए जो क्वालिफिकेशन है वो ten plus two with science है, तो आपको यहाँ पे साइंस सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको बता रहा है कि आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड है वो यहाँ पे आपका जो चेस्ट है वो 84 सेंटीमीटर्स रहने वाला है और आपकी जो मिनिमम हाइट है वो 163 सेंटीमीटर्स रहने वाला है। उसके बाद आपको फिजिकल वॉक होगा, मेल्स के लिए 25 किलोमीटर रनिंग होगी और फीमेल्स के लिए 16 किलोमीटर। उसके बाद आपको यहाँ पे physical fitness certificate from CMO, तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। अगर आप नो करते हो तो आप आगे नहीं जा पाओगे। इन सब में यस करने के बाद आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको बता रहा है do you have possess education qualification advertisement, तो आपको यहाँ पे यस कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करना है। आप जम्मू डिवीजन में एग्जामिनेशन सेंटर रखना चाहते हो या Kashmir division. Exam centre select करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना लेटेस्ट फोटोग्राफ अपलोड करना है और अपलोड आपको लेटेस्ट सिग्नेचर अपनी अपलोड करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे ब्राउज फाइल पे क्लिक करना है। ब्राउज फाइल पे क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो का साइज है वो लेस देन वन एम बी रहेगा और आपके जो सिग्नेचर का भी जो साइज है वो लेस देन वन एम बी रहेगा। अपना फोटो और सिग्नेचर सेलेक्ट करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा photo and signature uploaded successfully. उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डिटेल चेक कर देनी है। डिटेल चेक करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको अगर आपकी कोई डिटेल्स गलत हुई है तो आप यहाँ से बैक जाएंगे और आप अपने फॉर्म में एडिट कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन आ रहा है bill desk choose for payment, home के नीचे, तो आपको नीचे आ जाना है, स्क्रॉल कर देना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे बिल डेस्क पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करना है। प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप अपनी पेमेंट जो है वो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और अदर बैंक डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग जो भी आपके पास पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल होगा उसे आप पेमेंट कर सकते हो, या आपके पास रुपए कार्ड होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे आप, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना card number, expiry date, year और सीवीवी और कार्ड होल्डर नेम एंटर करना है। उसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपकी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। आपका जो प्रिंट आउट है वो जनरेट हो जाएगा और आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो भी जनरेट हो जाएगा। और ये थी मेरी आज की वीडियो। तो कैसे लगी वीडियो, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank you.